जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका Doubt Classes में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UPPCL JUNIOR ENGINEER का 27 नवंबर 2019 का QUESTION PAPER, जो कि है आपका EVENING SHIFT का। तो फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो, इससे पहले भी हम तीन वीडियो ला चुके हैं UPPCL को लेके, जो जिसमें हमने डिस्कस किए 25 नवंबर में मॉर्निंग और EVENING SHIFT का पेपर और 27 नवंबर नवंबर का मॉर्निंग का पेपर। तो फ्रेंड ये है EVENING SHIFT का पेपर। तो ऐसे क्वेश्चन हम इसमें देखेंगे जो कि बार बार रिपीट होते हैं और जनरली किसी ना किसी एग्जाम में पूछ ही लिए जाते हैं। तो ये वीडियो केवल UPPCL के लिए ही इम्पोर्टेंट नहीं है, ये वीडियो अन्य एग्जाम जो जूनियर इंजीनियर लेवल के होते हैं उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो गया है। जैसे एसएससी हो गया, आपका एलएमआरसी हो गया, तो इन पेपरों के लिए भी ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो चलिए फ्रेंड देख लेते हैं अपना पहला क्वेश्चन और डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये UPPCL का ही QUESTION PAPER है। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। तो फ्रेंड पहला क्वेश्चन है, the most commonly used material for preparing overhead line insulator. तो इनमें से कौन सा मटेरियल है जो जनरली यूज किया जाता है ओवरहेड लाइन इंसुलेटर बनाने के लिए? तो फ्रेंड इसका आंसर है पोर्सलिन। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफ़ी रिपीट होता है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सी डिवाइस है ट्रांसफार्मर में जो कि एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन कराती है ऑयल का? तो ऑयल, ये, ये, ये ऑयल का एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन कराने के लिए फ्रेंड यूज़ करते हैं हम कंजर्वेटर। तो कंजर्वेटर जो रहता है वो हमारा ऑयल का एक्सपेंशन और कॉन्ट्रैक्शन के लिए यूज की जाती है। चलिए देखते हैं अपना next question. Switch mode power supply is used for. तो S M P S, switch mode power supply, generally S M P S का आपका फुल फॉर्म भी पूछ लिया जाता है। तो एस एम पी एस होता है स्विच मोड पावर सप्लाई। तो स्विच मोड पावर सप्लाई का यूज किया जाता है डीसी सप्लाई प्राप्त करने के लिए, और वो भी कंट्रोल्ड वे में। तो कंट्रोल्ड डीसी सप्लाई प्राप्त करने के लिए एस एम पी एस का यूज किया जाता है। कंट्रोल्ड इन द सेंस, अगर आप कहें माइनस फोर्टी एट वोल्ट या प्लस फोर्टी एट वोल्ट या ट्वेंटी फोर वोल्ट, तो इस वे में हम स्विच मोड पावर सप्लाई का यूज करते हैं कंट्रोल्ड डीसी सप्लाई प्राप्त करने के लिए। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड, ये पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का क्वेश्चन है। अगला जो आपका क्वेश्चन है वो है आपका ब्रॉन्ज जो है, bronze is an alloy of. तो एक आपका कॉम्बिनेशन भी पूछ लेता है ब्रॉन्ज का, इस QUESTION PAPER में ब्रॉन्ज का पूछा गया है, पिछले QUESTION PAPER में कॉन्स्टेंटाइन का पूछा गया था। तो ब्रॉन्ज जो एलॉय होता है आपका कॉपर और टिन का एलॉय होता है, कॉपर प्लस टिन। अगर हम परसेंटेज की बात करें तो 88% इसमें कॉपर होता है और 12% यहाँ पे टिन होता है। तो कॉपर और टिन काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड। तो एलॉय से आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ने हैं, जनरली ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। चलिए देखते हैं friend next question. Next question है where when there is a dead end जब आपका डेड एंड होता है इन द लाइन और देयर इज ए कॉर्नर, और कॉर्नर होता है और लाइन क्रॉसिंग रिवर, और लाइन को रिवर क्रॉस करनी होती तो कौन सा आपका किस टाइप का आपका इंसुलेटर यूज किया जाता है। तो फ्रेंड स्ट्रेन टाइप का इंसुलेटर आपका डेड एंड में यूज किया जाता है, या फिर क्रॉसिंग ऑफ रिवर या फिर कॉर्नर के लिए आपका स्ट्रेन टाइप इंसुलेटर आपका यूज किया जाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जनरली ये क्वेश्चन भी बार बार पूछ लिया जाता है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये टॉपिक आपके यही हैं, इन्हीं टॉपिक से अलग अलग टाइप के क्वेश्चन पूछता रहता है UPPCL. तो काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है ये। अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो उनका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ पाना चाहते हैं तो वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है friend, A equal to one, B equal to one, तो what will be the value of Y and Z. तो वाई और जेड की आपको वैल्यू बतानी है। देखिए ए इक्वल टू वन है, बी इक्वल टू वन है, तो अगर हम ए इक्वल टू वन है तो ए आपका यहाँ भी आया, और ये है आपका कौन सा गेट, और गेट। तो और गेट में क्या होता है, दोनों इनपुट हाई तो आउटपुट हाई, मतलब यहाँ पे आपको वन मिल जाएगा। और यहाँ आपको ये है आपका नॉट गेट, तो नॉट गेट क्या करता है, जनरली कॉम्प्लीमेंट कराता है, तो ये वन का क्या कर देगा, जीरो कर देगा। यहाँ आपका वन मिल गया, यहाँ आपका जीरो मिल गया, तो ये जो है आपका वन आपका यहाँ जाएगा। तो और अगर हम बात करें वन आपका यहाँ भी जाएगा, ये है आपका एंड गेट। एंड गेट की आप देख रहे होंगे दो इनपुट कौन सी, एक जीरो है और एक वन है, तो जीरो और वन कितना हो जाएगा, एंड गेट में अगर कोई भी इनपुट लो ही तो आउटपुट क्या हो जाएगी आपकी लो। तो आपका यहाँ एक आउटपुट आप तो आ, आपका आ गया वाई इक्वल टू आपका जीरो आ जाएगा, और ये आपका और गेट है, तो और गेट की दो इनपुट कौन सी, एक जीरो है एक वन है, तो जीरो प्लस वन क्या होंगी आपकी वन हो जाएंगी, तो जेड आपका वन आ जाएगा। तो y इक्वल टू जीरो आया, z इक्वल टू वन आया। तो देखिए ऑप्शन आपका कहाँ मैच कर रहा है, तो ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। तो फ्रेंड जनरली कुछ नहीं है, आपको लॉजिक लगाना आना चाहिए, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, इसलिए आप गेट आपके कंफर्म होने चाहिए। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the capacitor in a single phase induction motor. तो सिंगल फेज इंडक्शन मोटर में कैपेसिटर जो होता है वो यूज किया जाता है improving the starting torque, torque को बढ़ाने के लिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन फ्रेंड काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो इसलिए हम इनको डिस्कस कर रहे हैं। अगले क्वेश्चन में फ्रेंड आपका दिया हुआ गेज फैक्टर आपको दिया हुआ टू, तो गेज फैक्टर आपको दिया हुआ है टू, रेजिस्टेंस आपको दिया हुआ है fifty, subjected to a strain आपको दिया हुआ है जीरो पॉइंट जीरो जीरो वन। तो आपको निकालना है चेंज इन रेजिस्टेंस, आपको निकालना है इन इलेक्ट्रिकल स्ट्रेन गेज में। तो चेंज इन रेजिस्टेंस, तो फ्रेंड आपको इसके लिए आपके पास गेज फैक्टर का फॉर्मूला आपको आना चाहिए। तो ये तीन पैरामीटर आपको दिए हुए हैं, तो चेंज इन रेजिस्टेंस आपको निकालना है। तो गेज फैक्टर का जो फॉर्मूला होता है, गेज फैक्टर इक्वल टू होता है change in resistance upon R और अपॉन स्ट्रेन।
तो ये तो फ्रेंड फार्मूला होता है आपका। अगर हम बात करें, अब आप देख लेते हैं अपना क्वेश्चन और क्या आपको दिया हुआ है। तो यहाँ से देखिए आपको डेल आर निकालना है, तो यहाँ पे आपका डेल आर अपॉन आर हो जाएगा गेज फैक्टर इंटू स्ट्रेन। अगर हम फिर बात करें डेल आर इक्वल टू आपका हो जाएगा gauge factor into strain into R. तो ये जो है फॉर्मूला, अगर हम इन del R equal to gauge factor into strain into R, ये हमने निकाल लिया। अब हम वापस चलते हैं अपने क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन पर जब वापस चलेंगे तो देखिए ये आपको डेल आर ही निकालना है और गेज फैक्टर आपको दिया है टू इंटू आर आपको दिया है fifty into zero point zero zero one, strain भी आपको दिया हुआ है, तो ये हो जाएगा hundred into zero point zero zero one, तो ये हो जाएगा आपका जीरो पॉइंट वन। तो आपका डेल आर आ जाएगा, आपका डेल आर इक्वल टू आ जाएगा जीरो पॉइंट वन। तो जीरो पॉइंट वन काफ़ी इंपॉर्टेंट फार्मूला है फ्रेंड, काफ़ी अच्छा न्यूमेरिकल था, बहुत ही अच्छा न्यूमेरिकल था। इसी टाइप के न्यूमेरिकल जनरली पूछ लिए जाते हैं, इस टाइप के न्यूमेरिकल आपको गलत नहीं करना है। तो चलिए फ्रेंड, कुछ नहीं था आपको, बस ये स्ट्रेन गे-, गेज फैक्टर का फॉर्मूला आपको आना चाहिए, इससे आप इसको सॉल्व कर लेंगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the commonly use unit measure for rating of air conditioner. तो एयर कंडीशनर की, अ, को मेजर करने के लिए यूनिट होती है फ्रेंड टन। तो टन यूनिट होती है एयर कंडीशनर को मेजर करने के लिए। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, a semiconductor has electron in its valency ring. तो वैलेंसी रिंग फ्रेंड क्या होती है, जैसे आपका ये सेमीकंडक्टर मान लीजिए जर्मेनियम है, तो इसकी आउटर मोस्ट ऑर्बिट में जितने इलेक्ट्रॉन होंगे वो कहलाती है आपकी वैलेंसी रिंग। तो जनरली जो आपका सेमीकंडक्टर होते हैं उनके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में चार इलेक्ट्रॉन होते हैं, तभी वो सेमीकंडक्टर कहलाते हैं। तो चार वैलेंसी इलेक्ट्रॉन वाले जितने भी मटेरियल होते हैं, सिलिकॉन, जर्मेनियम, कार्बन, ये सभी आपके सेमीकंडक्टर होते हैं। अगर आउटर मोस्ट ऑर्बिट में वैलेंसी इलेक्ट्रॉन की संख्या चार से कम होती है तो जनरली वो, वो जो है आपके ट्राइवेलेंट होते हैं, और चार से अधिक होती है तो वो पेंटावैलेंट होते हैं। तो चार वैलेंसी इलेक्ट्रॉन वाले सेमीकंडक्टर कहलाते हैं, तो चार इसका सही आंसर है। चलिए देखते हैं next question. Next question, in an induction motor, एक इंडक्शन मोटर में the phenomena of magnetic locking, the phenomena of magnetic locking between stator and the rotor teeth is called. तो जो फिनोमिना होता है मैग्नेटिक लॉकिंग का between stator and rotor teeth, तो ये होता है जब आपके number of rotor slot and number of, uh, stator slot आपके इक्वल हो जाएं या फिर इंटीग्रल मल्टीपल हो जाएं ईच अदर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फ्रॉम कॉन्सेप्ट है फ्रेंड। तो इसको कहते हैं हम कॉगिंग। तो कॉगिंग जो होता है इसमें आपके मैग्नेटिक लॉकिंग हो जाती है स्टेटर और रोटर टीथ के बीच, या तो आपके number of rotor slot equal हो स्टेटर स्लॉट के, या इंटीग्रल मल्टीपल हो ईच अदर। तो फ्रेंड बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो देखिए friend, utilization factor, load factor, power factor, demand factor, इन सब पे क्वेश्चन आपके बार बार पूछता रहता है। देखिए अगेन आपका क्वेश्चन पूछा है यूटिलाइजेशन फैक्टर आपका क्या होता है। तो यूटिलाइजेशन फैक्टर जो होता है वो आपका maximum demand to the power station, उसके बाद rated capacity to the power station. तो यूटिलाइजेशन फैक्टर का सीधा सीधा फार्मूला होता है maximum demand upon rated capacity. तो बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका स्नबर सर्किट जो होते हैं आपके थायरिस्टर में यूज़ किए जाते हैं। तो स्नबर सर्किट तो पहले आप जान लीजिए फ्रेंड, आरसी का एक कॉम्बिनेशन होता है स्नबर सर्किट। इसका यूज किया जाता है to limit the rate of rise of voltage D V upon D T. तो D V upon D T को कंट्रोल करने के लिए स्नबर सर्किट का यूज करते हैं। एक, अच्छा, इनका यूज हम करते हैं, मान लीजिए अपना ये एस सी आर है, तो स्नबर सर्किट जो होते हैं इनका यूज हमेशा पैरेलल में किया जाता है एस सी आर के। तो इस तरह ये कनेक्टेड होते हैं। तो rate of rise of voltage यानी D V upon D T को कंट्रोल करने के लिए इनका यूज किया जाता है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है the instrument which is use the next the instrument which is use to measure insulation resistance. देखिए ये क्वेश्चन तो बहुत फेवरेट है, बार बार पूछा जाता है। इंसुलेशन रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए हमेशा मेगर का यूज किया जाता है, या फिर हाई रेजिस्टेंस आपको मेजर करना है तो उसके लिए भी आपको मेगर का यूज करना होता है। चलिए देखते हैं अपना next question. The function of electrostatic precipitator, यानी कि फंक्शन ऑफ ईएसपी भी इसे बोला जाता है in power plant, in coal waste thermal power plant. तो ईएसपी का यूज जनरली हम देखिए, ईएसपी जो रहती है हमारी जनरली चिमनी के पहले लगी रहती है। तो चिमनी के पहले ईएसपी लगाने का मतलब ये रहता है कि जो डस्ट पार्टिकल रहते हैं फ्लू गैस में, जिसको हमें फ्लू चिमनी के द्वारा फ्लो कराना है, तो उससे डस्ट पार्टिकल कलेक्ट करना रहता है। तो to collect dust particle from flue gases. तो काफ़ी महत्वपूर्ण है ये, इन्वायरमेंट पर्पस से काफ़ी महत्वपूर्ण डिवाइस है हमारी ईएसपी। तो ईएसपी हमेशा थर्मल पावर प्लांट में लगी ही होनी चाहिए, ऐसा नॉर्म्स है। तो चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका MMF around any close path equal to current enclose by that path. तो फ्रेंड ये है आपका एम्पियर लॉ। एम्पियर लॉ आपका क्या कहता है कि अगर आपका एम्पियर लॉ आपका कहता है फील्ड इंटेंसिटी अगर आपका एच है तो अगर हम उसका इंटीग्रल करें तो ये होगा आपके आई के इक्विवेलेंट होगा, यानी कि करंट इनक्लोज दैट पाथ. तो जो M M F around any close path, जो एम एम एफ होता है एनी अराउंड एक क्लोज पाथ में, तो वो करंट इनक्लोज के आपके बराबर होता है, ऐसा होता है एम्पियर लॉ। तो चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ई एम टी का क्वेश्चन है ये। तो आपको ये लॉ भी आपको आनी चाहिए। कूलम लॉ क्या होता है, गॉस लॉ क्या होता है, एम्पियर लॉ क्या होता है, बायो सेवार्ड लॉ क्या होता है, तो चारों लॉ ये आपको अच्छे से आने चाहिए। चलिए, क्योंकि इन लॉ से में से एक ना एक क्वेश्चन आपका बन ही जाता है। तो चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन से लॉस हैं जो आपके ओपन सर्किट में फाइंड किए जाते हैं इन ए ट्रांसफार्मर। तो ट्रांसफार्मर में जो ओपन सर्किट टेस्ट होता है, जो ओपन सर्किट टेस्ट कंडक्ट किया जाता है वो हमेशा कंडक्ट किया जाता है कोर लॉस को फाइंड करने के लिए। कोर लॉस यानी कि हिस्टेरेसिस लॉस और एडी करंट लॉस, हिस्टेरेसिस और एडी करंट। तो कोर लॉस को फाइंड करने के लिए जनरली हम क्या करते हैं, एच बी साइड हम ओपन करते हैं, एच बी साइड हम ओपन रखते हैं और जो टेस्ट होता है वो हमेशा एल वी साइड पे कंडक्ट करते हैं। तो फ्रेंड काफ़ी IMPORTANT QUESTION था, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है armature of a DC machine is laminated. तो डीसी मशीन का जो आर्मेचर होता है वो लेमिनेट होता है to reduce eddy current losses. तो एडी करंट लॉसेस को रिड्यूस करने के लिए हम आर्मेचर को हमेशा लेमिनेट करते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड एससीआर से रिलेटेड। एससीआर यानी कि short circuit ratio in a synchronous machine. तो शॉर्ट सर्किट रेशियो होता है, इसकी डेफिनेशन जनरली पूछ ही लेता है। तो इसकी डेफिनेशन जनरली होती है field current for rated open circuit voltage, field current for rated open circuit voltage oblique field current for rated short circuit current. तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था फ्रेंड ये। तो चलिए देखते हैं next question. Next question on light load induction type AC motor, मतलब लाइट लोड पर induction type AC motor work on power factor in the range of. तो जनरली जो लाइट लोड रहता है या नो लोड रहता है तो उस पर इंडक्शन मोटर का जो पावर फैक्टर रहता है 0.2 टू 0.3 के आसपास रहता है। अगर हम एंगल की बात करें तो 70 टू 75 एंगल आपका रहता है ऑन लो लोड और लाइट लोड पे। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड ये भी। जनरली इससे न्यूमेरिकल भी पूछ लिए जाते हैं, तो ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए या फिर एंगल आपको याद होना चाहिए 70 टू 75। तो चलिए देखते हैं अपना next question. Next question friend, symbol भी आपका एक जनरली पूछ लिया जाता है, तो सिंबल आपको अच्छे से आने चाहिए। कोई भी एक सिंबल आपका जनरली पूछ लिया जाता है, तो ये सिंबल आपका क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये है फ्रेंड चैसिस अर्थ। अर्थ जो चैसिस होती है किसी कंपोनेंट की, वो आपका ये सिंबल शो कर रहा है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड ये। जनरली इस टाइप के कॉन्सेप्ट से आपके क्वेश्चन जरूरी नहीं है यही क्वेश्चन आपका रिपीट करे, लेकिन देखिए जैसे आपका ये सिंबल आया तो ज़रूरी नहीं है यही सिंबल आए, लेकिन इस टाइप का कॉन्सेप्ट से आपका एक क्वेश्चन जनरली पूछ ही लिया जाता है। किसी और चीज़ का सिंबल आपको दे दिया जाएगा, पुश बटन का आपका सिंबल दे दिया जाएगा, उससे क्वेश्चन आपका पूछ लिया जाएगा। अर्थ का आपको सिंबल दे दिया जाएगा, उससे आपका क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा। प्रोटेक्टिव अर्थ का सिंबल आपको दे दिया जाएगा, तो वजर का आपको सिंबल दे दिया जाएगा। तो आपको कॉन्सेप्ट पकड़ना है और उससे आपका बेस बनाना है कि इस कॉन्सेप्ट से आपका जितने भी रिलेटेड क्वेश्चन बन रहे हैं वो आपको आने चाहिए। तो मेन सेशन हमारे डिस्कशन का मतलब यही है कि ज़रूरी नहीं है ये क्वेश्चन रिपीट करें, लेकिन आपका कॉन्सेप्ट आपको आना चाहिए जिससे आपका उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड सभी क्वेश्चन पे आपकी पकड़ बन सके। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, एक ट्रांसफार्मर दिया हुआ है बीस के वी ए का, जिसका आपके पास वोल्टेज दिया हुआ है फिफ्टी हर्ट्ज फ्रिक्वेंसी है, सिंगल फेज ट्रांसफार्मर है, has sixty six turn in the secondary. तो सेकेंडरी में जो है आपका टर्न है वो छियासठ है। तो आपको primary the number of turn in primary, तो एन वन आपको निकालना है, एन टू आपको छियासठ दिए हुए हैं। तो यहाँ पे हम देखिए यहाँ पे रेशियो दिया है, तो हम यहाँ पे के निकाल लेंगे, के इक्वल टू आएगा आपका two thousand upon two hundred, तो के इक्वल टू आ गया आपका टेन, तो के इक्वल टू टेन आ गया, तो के इक्वल टू आपका ये भी होता है N one upon N two, माफ़ कीजिए N two upon N one, तो के इक्वल टू होता है N two upon N one. तो इसको हम सॉल्व करने के लिए चलिए थोड़ा सा स्पेस हम यहाँ पे बना देते हैं, या ऊपर हम इसको लिख लेते हैं। तो K equal to N two upon N one, तो के आपका दस दिया हुआ है, एन टू आपको दिया हुआ है N one upon N two, तो एन वन इक्वल टू हो जाएगा टेन इंटू यहाँ पे हम ले लेंगे छियासठ, तो एन वन इक्वल टू हो जाएगा आपका छः सौ साठ। तो एन वन इक्वल टू हो जाएगा आपका छः सौ साठ। काफ़ी IMPORTANT QUESTION था फ्रेंड, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। इसमें जनरली कुछ नहीं करना है आपको, ये के इक्वल टू होता है आपका V one upon V two या फिर N one upon N two, तो इससे आप इसको सॉल्व करेंगे, आपका आसानी से क्वेश्चन निकल जाएगा। तो वही आपको करना था। माफ़ कीजिए फ्रेंड, यहाँ पे हमने N two upon N one लिख दिया है, एन वन और शायद हमने N two upon N one ही बोला था, लेकिन N one upon N two होता है। तो फ्रेंड काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, ऐसे क्वेश्चन आपको छोड़ने नहीं है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो K equal to V one upon V two equal to N one upon N two आप पुट करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। यहाँ पे V one equal to V two यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। एक बार और सॉल्व कर लेते हैं। तो दो हज़ार टू थाउजेंड अपॉन ट्वेंटी और एन वन अपॉन ये सिक्सटी सिक्स, तो ये वन से वन जीरो ये हंड्रेड, तो एन वन इक्वल टू ये आपका टू हंड्रेड था, तो टू जीरो से टू जीरो, तो एन वन इक्वल टू आ जाएगा सिक्स सिक्स जीरो। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका y equal to A XNOR B, y equal to A XNOR B. तो ये आपको लॉजिकल गेट, आपको लॉजिक गेट पहचानना है लॉजिकल एक्सप्रेशन से। तो लॉजिक गेट पहचानने के लिए आपको ये जो होता है आपका फ्रेंड, ये एक दो सिंबल होते हैं, एक ये और एक इस तरह से जो आपको दिया हुआ है। तो ये होता है आपका एक्सॉर का और ये होता है आपका एक्सनॉर का। तो अगर हम बात करें फिर फ्रेंड एक्सनॉर गेट की जो आपको दिया हुआ है, तो सही आंसर है इसका एक्सनॉर गेट। तो एक्सनॉर गेट का जो आपका सिंबल होता है वो कुछ इस टाइप से होता है। तो अगर इसकी एक्सप्रेशन आपको दी हुई है y equal to A XNOR B, इसको हम और ओपन करते हैं तो ये निकल कर आता है ए बी प्लस ए का बार बी का बार, कुछ इस टाइप से। अगर हम इसकी ट्रुथ टेबल की बात करें तो ट्रुथ टेबल बनाने के लिए अगर हम ए लेंगे और वी लेंगे और वाई लेंगे तो जीरो और जीरो के लिए ये होता है हमेशा वन, और जीरो वन के लिए होगा ये हमेशा जीरो, वन जीरो के लिए होगा ये जीरो, और वन वन के लिए होगा ये वन। यानी कि सेम इनपुट टू इनपुट के लिए अगर सेम इनपुट है तो आउटपुट में हमें हाई मिलेगा, अगर डिफरेंट इनपुट है तो आउटपुट हमें लो मिलेगा फॉर एक्सनॉर गेट। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए फ्रेंड, सिंबल से फिर एक क्वेश्चन आ गया। तो सिंबल से आपका एक क्वेश्चन जनरली पूछ लिया जाता है। तो ये क्वेश्चन बनाने के लिए देखिए इसमें आपको आइडेंटिफाई करना है ये किस चीज़ का सिंबल है। तो ये जो सिंबल है वो एग्जॉस्ट फैन का सिंबल है। तो आपको सभी सिंबल लगभग आपको याद करके जाना है। चलिए देखते हैं अपना next question. Next question, in synchronous motor V curve जो है आपका क्या शो करता है? तो सिंक्रोनस मोटर में वी कर्व जो होता है वो शो करता है आपका आर्मेचर करंट और फील्ड करंट। एक्स एक्सिस पे रहता है आपका फील्ड करंट और वाई एक्सिस पे रहता है आपका आर्मेचर करंट। तो वी कर्व जो बनता है कुछ इस टाइप से बनता है। तो डीसी फील्ड करंट और AC armature current. Field current जो होती है वो डीसी होती है। चलिए अब देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड, देखते हैं next question. The instrument use to measure illuminance level is called. तो इल्यूमिनेंस लेवल मेजर करने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज किया जाता है? तो इसका यूज करते हैं लक्स मीटर का। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड, ये भी जनरली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका clamp on meter. Clamp on meter are used because clamp on meter जो होते हैं वो फ्रेंड लाइन, जो लाइन आपकी रहती है लाइव लाइन में करंट मेजर करने के लिए यूज किए जाते हैं। यानी कि तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे आप ऑप्शन से using these matter meters it is possible to measure current flowing in a line without breaking the circuit. तो किसी भी सर्किट को बिना ब्रेक किए उसमें हम करंट मेजर कर सकते हैं क्लैंप ऑन मीटर के द्वारा। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, आपको एक वेवफॉर्म दी हुई है, आपको गेट पहचानना है। तो गेट पहचानने के लिए देखिए सबसे पहले हम वेवफॉर्म में देख लेते हैं A equal to V equal to और यहाँ वाई। तो देखिए पहली जो कंडीशन है यहाँ पहला ये कंडीशन है ए आपका हाई है, वी आपका हाई है और आउटपुट आपका लो है। तो हाई है, हाई है और वाई आपका लो है। तो सबसे पहले हम ट्रुथ टेबल ही बना लेंगे। दूसरी कंडीशन आपकी ये वाली दी हुई है, तो दूसरी में ए आपका लो है, वी आपका लो है, आउ और ये दोनों ही लो हैं और आउटपुट आपका हाई है। तो देखिए आउटपुट आपका हाई है। तीसरी जो कंडीशन दी हुई है आपको ए लो दिया है, वी आपको हाई दिया हुआ है और आउटपुट आपका हाई है। देखिए ए लो है, वी आपका हाई है और आउटपुट आपका हाई है। चौथी जो कंडीशन दी हुई है आपको ए आपको हाई दिया हुआ है, वी आपका लो दिया हुआ है और सी आउटपुट आपका हाई दिया हुआ है। पांचवी जो कंडीशन है आपको दोनों ही आपके हाई हैं और आउटपुट आपकी लो है। तो दोनों ही आपके हाई हैं, आउटपुट आपकी लो है। तो फ्रेंड जनरली ये आप देख पा रहे होंगे तो टेबल जो बन रही है वो आपकी बन रही है नैंड गेट की।
तो ये जो एक्सप्रेशन बन रही है वो आपकी नैंड गेट की बन रही है। तो नैंड गेट में फ्रेंड क्या होता है, नैंड गेट की जो एक्सप्रेशन होती है y equal to A dot B का बार होता है। तो ए डॉट बी का बार होता है। तो आप देख पा रहे होंगे अगर कोई भी एक इनपुट आपकी लो है या दोनों इनपुट लो है तो हमेशा आउटपुट आपकी हाई मिलती है। दोनों इनपुट हाई होने पे आउटपुट आपकी लो हो जाती है नैंड गेट में। तो अगर ये इनपुट आप इसमें रखेंगे तो आपकी ये पूरा ट्रुथ टेबल सेटिस्फाई हो जाएगा। तो यही आपकी एक्सप्रेशन है। तो नैंड गेट की ये आपकी टेबल बन रही है। चलिए देखते हैं अपना next question. Next question in a dual converter, अगर एक डुअल कन्वर्टर है in a firing angle of a one bridge, एक ब्रिज का फायरिंग एंगल तीस है तो दूसरे ब्रिज का फायरिंग एंगल कितना होगा? तो alpha one plus alpha two equal to होता है आपका वन एट्टी। तो एक ब्रिज का अगर आपका पहले ब्रिज का थर्टी है तो अल्फ़ा टू आपका हो जाएगा वन एट्टी और अल्फ़ा टू हो जाएगा वन एट्टी माइनस थर्टी यानी कि वन फिफ्टी। तो वन फिफ्टी आपका सही आंसर है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था फ्रेंड, छोटे छोटे फॉर्मूले पे आपके क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो फ्रेंड काफ़ी महत्वपूर्ण सेशन है ये। इसी टाइप के आपको ये जित कॉन्सेप्ट जितने भी आपके दे रखे हैं जनरली इन्हीं कॉन्सेप्ट पे रिपीट करता है क्वेश्चन UPPCL अपना। तो देख लेते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट में, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट जो होता है तो उसमें ऐसा कौन सा है जो आपका रिड्यूस करता है जो water hammering effect in penstock. तो पेनस्टॉक में वाटर हैमरिंग इफेक्ट को कम करने के लिए क्या यूज़ किया जाता है? तो फ्रेंड यूज़ किया जाता है सर्ज टैंक, जो पेनस्टॉक से पहले लगा रहता है। अगर पेनस्टॉक क्या होता है, पेनस्टॉक एक पाइपलाइन होती है, इसमें अगर वाटर का प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा तो पेनस्टॉक हैमर करने लगता है और ये फट फट भी सकता है। तो इसको बचाने के लिए एक हम सर्ज टैंक का यूज़ करते हैं, जो एक्सेस वाटर, जो ज़्यादा वाटर रहता है उसको रिलीज़ करने के लिए यूज़ किया जाता है। चलिए देख लेते हैं इसका डायग्राम। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये रिजर्वायर है आपका, ये डैम है, ये है आपका पेनस्टॉक, ये पूरा एरिया है पेनस्टॉक। अगर इस पेनस्टॉक में वाटर का प्रेशर ज़्यादा हो जाएगा तो ये हैमरिंग करने लगेगा और फट भी सकता है, डैमेज हो सकता है। तो इसको बचाने के लिए हम इससे पहले यूज़ करते हैं सर्ज टैंक, जिससे कि हम जो एक्सेसिव वाटर है वो, वो उसको रिलीज़ करने के लिए। तो सर्ज टैंक जो होता है वो पेनस्टॉक में हैमरिंग को बचाता है। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है फ्रेंड। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। एक पावर स्टेशन में आपके चार कंज्यूमर हैं, मैक्सिमम डिमांड आपको चारों कंज्यूमर की अलग अलग दी हुई है और maximum demand on the station आपको मैक्सिमम डिमांड स्टेशन की 100 मेगावाट दी हुई है। तो डाइवर्सिटी फैक्टर आपको बताना है। तो फ्रेंड देखिए diversity factor, load factor, demand factor, reserve capacity factor, इन पे जनरली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो ये फॉर्मूले आपको अच्छे से याद होने चाहिए। तो डाइवर्सिटी फैक्टर जो होता है आपका individual demand, sum of individual demand, या कि अलग अलग जो डिमांड है आपकी उसका सम, यानी कि चालीस प्लस ट्वेंटी ट्वेंटी प्लस थर्टी और प्लस फिफ्टी, ये वाले सारे, और अपॉन मैक्सिमम डिमांड आपको यानी कि स्टेशन पर मैक्सिमम डिमांड कितनी है आपकी हंड्रेड। तो इन सभी को आप ऐड कर लीजिए, forty twenty sixty sixty thirty ninety ninety और फिफ्टी हो गया आपका वन फोर्टी अपॉन हंड्रेड। तो ये डाइवर्सिटी फैक्टर आपका आ जाएगा वन पॉइंट फोर। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था फ्रेंड, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। तो ये फॉर्मूले आपको याद आने चाहिए क्योंकि चार से लेके पाँच नंबर का आपका question diversity factor, load factor, utilization factor, demand factor, इन पे पूछ लिया जाता है। जनरली ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है डाइवर्सिटी फैक्टर की वैल्यू कितनी रहती है। तो डाइवर्सिटी फैक्टर की वैल्यू जनरली रहती है आपकी एक से ज़्यादा, तो एक से ज़्यादा रहती है आपकी डाइवर्सिटी फैक्टर की वैल्यू। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड, एक डीसी चॉपर आपको दिया हुआ है, यहाँ पे स्टेप अप स्टेप डाउन की बात नहीं की गई है। तो डीसी चॉपर की आपका ऑन पीरियड आपको दिया हुआ है, ऑफ पीरियड दिया हुआ है। तो टी ऑन आपको दिया हुआ है पच्चीस माइक्रो सेकेंड, टी ऑफ आपको दिया हुआ है पाँच micro second. What will be the value of chopping frequency. तो चॉपिंग फ्रिक्वेंसी जो होती है आपकी फ्रेंड, तो चॉपिंग फ्रिक्वेंसी यानी कि एफ या चॉपर की जो फ्रिक्वेंसी आएगी वो आपकी आएगी one upon T on plus T off. तो फ्रेंड इसको आपको ड्यूटी साइकिल से नहीं करना है, ड्यूटी साइकिल से कंफ्यूज नहीं होना है। ड्यूटी साइकिल आपका होता है T on upon T on plus T off, लेकिन जो चॉपिंग फ्रिक्वेंसी होती है या फिर चॉपिंग टाइम पीरियड वो होता है वो आपका होता है one upon T on plus T off. तो अगर हम इसमें देखिए, अब वापस क्वेश्चन पे आते हैं हम, तो इसको हम कर देते हैं इरेज और अपना क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ से निकाल लेंगे आपका टोटल टाइम पीरियड। तो टोटल टाइम पीरियड आ जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस फाइव यानी कि थर्टी माइक्रो सेकेंड। तो अब चॉपिंग फ्रिक्वेंसी हम निकालेंगे। तो चॉपिंग फ्रिक्वेंसी निकालने के लिए वन अपॉन टी कर देंगे, तो यानी कि one upon thirty into ten की पावर माइनस सिक्स, तो ये हो जाएगा टेन की पावर सिक्स अपॉन थर्टी, माफ़ कीजिए ये थ्री है तो थर्टी। तो इसको हम करेंगे तो वन थाउजेंड इंटू टेन की power three upon thirty, one zero से वन कट जाएगा आपका, थ्री से इसको काटेंगे three three point three three kilo hertz आपका आंसर आ जाएगा। तो फ्रेंड काफ़ी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, आपको इसको कंफ्यूज नहीं होना है ड्यूटी साइकिल से। इसमें आपका चॉपिंग फ्रिक्वेंसी पूछी गई है, अगर चॉपिंग टाइम पीरियड पूछा गया होता तो चॉपिंग टाइम पीरियड इतना हो जाता है, जिसमें दोनों आपके टी ऑन और टी ऑफ ऐड रहते हैं। चलिए देखते हैं फ्रेंड अपना अगला क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। The range of frequency use for dielectric heating. तो डाइलेक्ट्रिक हीटिंग के लिए जो फ्रिक्वेंसी रेंज यूज की जाती है वो आपका पूछी गई है दस मेगाहर्ट्ज़ से तीस मेगाहर्ट्ज़। बहुत ही अधिक हाई फ्रिक्वेंसी पे डाइलेक्ट्रिक हीटिंग की जाती है, तो दस megahertz to thirty megahertz. काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है friend, which type of triggering is use. तो इसमें आपकी कौन सी टाइप की ट्रिगरिंग यूज हो रही है फ्लिप फ्लॉप में। तो सबसे पहले तो फ्रेंड बता दें ये आपका जेके फ्लिप फ्लॉप है। जेके फ्लिप फ्लॉप है। ट्रिगरिंग अगर आपको देखना है तो आपको क्लॉक को देखना होगा। तो देखिए पॉजिटिव एज ट्रिगर आपका फ्लॉप फ्लिप फ्लॉप है। एज ट्रिगर कैसे है, क्योंकि आपका ये ट्रायंगल बना हुआ है तो ये एज ट्रिगर हो गया। पॉजिटिव कैसे, क्योंकि अगर हम बात करें ट्रायंगल में अगर इस तरह का बबल बना होता तो वो नेगेटिव होता, बबल नहीं है तो ये पॉजिटिव है। तो ये पॉजिटिव अगर यहाँ बबल बना दिया जाए तो ये नेगेटिव एज ट्रिगर हो जाएगा। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, आपको ये सिंबल आपको देखना आना चाहिए। अगर हम जेके फ्लिप फ्लॉप की बात करें तो ये आपका जो फ्लिप फ्लॉप है वो जेके फ्लिप फ्लॉप है। चलिए देखते हैं अपना next question. Next question friend काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। देखिए के मैप से भी जनरली एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो के मैप से आपका एक क्वेश्चन पूछा गया है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अगर आपको दिखाई नहीं दे रहा है तो हम यहाँ पे इसको अलग से एक बना देते हैं। इस पे आपका लिया गया है वी वन और वी ज़ीरो और यहाँ पे आपका लिया गया है वी थ्री और वी टू. तो ये देख पा रहे होंगे आपको, इसको आपको सॉल्व करके बताना है। तो देखिए यहाँ पे एक आप कॉर्ड बना लीजिए और इसका आप एक कॉर्ड बना लीजिए। तो इससे जो आपका निकल कर आएगा, यहाँ से जो आपका निकल कर आएगा वो आएगा आपका बी वन, और यहाँ इन दोनों में से जो आपका निकल कर आएगा वो आपका निकल कर आएगा we to, we to का वार। और अगर हम इसमें बात करें फ्रेंड, इस ट्रायंगल में बात करें तो इसमें आपका निकल कर आएगा वी वन का वार और इस लाइन दोनों में, और इन दोनों में अगर हम कॉमन देखें तो यहाँ निकल कर आएगा आपका we to. तो जो आपकी एक्सप्रेशन आ जाएगी y इक्वल टू आ जाएगा वी वन वी टू का बार प्लस वी वन का बार वी टू. तो ये आपकी एक्सप्रेशन आ गई है पहली वाली। तो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था फ्रेंड, ये आपको देखना आना चाहिए। अगर ये आपको समझ में नहीं आ रहा तो हम इसको नए पेज में एक ले लेते हैं। तो नए पेज में जब आप लेंगे तो देखिए ये जो कुछ बनता है इस टाइप से बनता है। तो ये बी जीरो हुआ, ये बी वन हुआ, ये बी टू हुआ, ये बी थ्री हुआ। तो यहाँ पे जो पहला जो रहता है बी जीरो बी वन दोनों का वार रहता है, बी वन का वार, बी जीरो और बी वन, फिर दोनों इसी तरह रहते हैं और लास्ट में आपका बी वन लास्ट का वार रहता है। तो इसी तरह आपका इस, इस वाले रो में रहेगा बी टू वी थ्री दोनों का वार, बी टू का बार, V three B two B three B two B three का वार। तो अब आप देख लीजिए जिसमें जो कॉमन आएगा आपको वही लेना है। पहले वाले में दिया हुआ था इस तरह से कुछ, तो हमने ये पेयर बनाया था यहाँ पे। तो ये पेयर जब बनाया था तो इन दोनों में आपको कॉमन क्या मिल रहा है, यहाँ इन दोनों में आपको कॉमन मिल रहा है, आप देख पा रहे होंगे जो है आपका बी ज़ीरो। और अगर हम बात करें इस कॉलम में, इन दोनों में आपको क्या कॉमन मिल रहा है, तो इसमें आपको कॉमन मिल रहा है वी थ्री का बार। तो ये हमने यहाँ पे ले लिया था। तो फ्रेंड काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the flux through the core of a transformer. Transformer के में कोर में आपका फ्लक्स दिया हुआ इतना, क्रॉस सेक्शनल एरिया आपको दिया हुआ, एरिया आपको दिया हुआ है 400 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसको हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे, 400 अपॉन हंड्रेड इंटू हंड्रेड, तो ये हो जाएगा आपका मीटर का स्क्वायर। तो आपको ऑपरेटिंग फ्लक्स की डेंसिटी आपको निकालनी है, तो फ्लक्स की डेंसिटी सीधा सीधा आप कर दीजिए फ्लक्स अपॉन एरिया। तो फ्लक्स अपॉन एरिया यानी कि zero point zero six upon four hundred upon दस की पावर फोर, तो ये हो जाएगा zero point zero six into ten की पावर फोर अपॉन फोर हंड्रेड। तो इसको आप जब सॉल्व करेंगे तो चलिए इसको ले लेते हैं हम अपने नेक्स्ट पेज में, या फिर यहीं इसके लिए स्पेस हम बना देते हैं यहाँ पे। तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे दस की पावर फोर यानी कि ये हो जाएगा साठ और एक दो तीन जीरो अपॉन फोर हंड्रेड। तो टू जीरो से आपके टू जीरो कट जाएंगे, माफ़ कीजिए हमने कहीं गलती की है, तो फोर हंड्रेड। तो दोस्तों यहाँ पे हमने गलती की हुई है, यहाँ से हमने सिक्स यहाँ पे ये लिख लिया, तो इसको हम कर देते हैं इरेज, यहाँ से हम इसको दोबारा सॉल्व करते हैं। तो यहाँ से आप देख पा रहे होंगे, यहाँ से जब आप दोबारा सॉल्व करेंगे तो टू जीरो इसमें कोलैप्स हो जाएगा और ये आ जाएगा आपका six hundred upon four hundred. Two zero से टू जीरो कटेगा, सिक्स अपॉन फोर होगा, one point five T tesla आपका आंसर आ जाएगा। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका how many address input are required to access two fifty six byte. तो एड्रेस लाइन की संख्या आपको बतानी है, तो एड्रेस लाइन की संख्या होती है टू की पावर एन और आपको टू फिफ्टी सिक्स बाइट दिए हुए हैं, तो टू की पावर एन इक्वल टू हो जाएगा आपका टू की पावर एट की वैल्यू होती है टू फिफ्टी सिक्स, तो एन इक्वल टू आ जाएगा आपका एट। तो एड्रेस लाइन की संख्या अगर आप इसको बेस को समान कर दें तो आप इसकी घातांक को इक्वल कर सकते हैं, अगर बेस समान है तो घातांक को इक्वल कर सकते हैं, तो एन इक्वल टू आपका आ जाएगा एट, यानी कि आठ एड्रेस लाइन आपको चाहिए। तो अब देखते हैं अपना अगला question, creeping in energy meter can be avoided by. तो जो क्रीपिंग होती है वो सबसे पहले तो आपकी एनर्जी मीटर में होती है, वो अवॉइड की जाती है आपकी, मान लीजिए ये डिस्क है एल्यूमिनियम की, तो उसके साइड दो, दोनों तरफ एक ड्रिल करके, तो ड्रिल करके यानी कि इस टाइप का, इस टाइप की डिस्क हम बना देते हैं जिससे आपकी क्रीपिंग कम हो जाती है। बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन था फ्रेंड। चलिए देखते हैं अपना अगला क्वेश्चन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका which of the following is not a an invalid VCD code, यानी कि इनमें से कौन सा इनवैलिड वीसीडी कोड नहीं है, मतलब सभी वीसीडी कोड जो दिए हुए हैं आपके इनवैलिड है सिर्फ सिवाय एक के, तो कौन सा सही वीसीडी कोड है। तो देखिए फ्रेंड ये आपका सही वीसीडी कोड है। अगर आप इसका एनालॉग देखेंगे एट फोर एट फोर, इसको कर देते हैं हम इरेज। तो वीसीडी कोड जो होता है एट फोर टू वन, तो इसको आप देखेंगे ये जो आपका डिजिट आएगा ये है आपका एट टू टेन, ये एट और ये जीरो, ये टू टेन और ये आपका एलेवन के इक्वल। अगर इसकी बात करें हम, ये टेन के इक्वल है, ये आपका एट के इक्वल है और ये आपका ट्वेल्व के इक्वल है। तो वीसीडी कोड जो होता है वो टेन से छोटे के लिए ही वैलिड होता है, यानी कि नाइन तक आपका जीरो से लेके नाइन डिजिट आपके बीसीडी कोड में होती हैं। अगर इलेवन का हम कोड निकालेंगे तो वन का अलग लिखेंगे और वन का अलग लिखेंगे। अगर ट्वेल्व का हम निकालेंगे तो ट्वेल्व के लिए जीरो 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 वन अलग लिखेंगे और टू के लिए जीरो जीरो वन जीरो अलग लिखेंगे, यानी एट डिजिट हो जाएंगे। तो सिर्फ सही जो है आपका ये वाला कोड सही है, बाकी सब आपके इनकरेक्ट हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन था फ्रेंड। तो फ्रेंड इस वीडियो में हमने डिस्कस कर लिए लगभग महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो भी आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन था फ्रेंड ये। तो ज़रूरी नहीं है यही क्वेश्चन आपके रिपीट हो, लेकिन इन कॉन्सेप्ट से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो आपके आते रहते हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको एकदम कंफर्म होनी चाहिए, इन कॉन्सेप्ट में आपको गलती नहीं करनी है, एक्यूरेसी आपकी अच्छी होनी चाहिए। देखिए जनरली फ्रेंड एक क्वेश्चन के मैप से आपका पूछ लेता है, फ्लिप फ्लॉप से एक क्वेश्चन पूछ लेता है, चॉपर से एक क्वेश्चन पूछ लेता है। उसके बाद अगर हम बात करें सिंबल से आपका एक क्वेश्चन पूछ लेता है, हाइड्रोलिक पावर प्लांट से आपका, हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्लांट से आपका एक क्वेश्चन पूछ लेता है। जनरली सिंबल से तो एक क्वेश्चन आपका पूछ ही लेता है, मीटर से एक क्वेश्चन पूछ लेता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन था फ्रेंड ये। अगर आपको इस सेशन की पीडीएफ चाहिए तो वो आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, जो कि जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए। अगर आपने पुराने वीडियो नहीं देख रखे हैं तो उसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसपे हमने डिस्कस की UPPCL 25 नवंबर का मॉर्निंग और इवनिंग शिफ्ट का QUESTION PAPER और 27 नवंबर का मॉर्निंग का QUESTION PAPER. तो फ्रेंड अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना ना भूलें और हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।